हाई दोस्तों मैं हूँ आपके साथ यास्मीन बॉलिवुट के मशूर लेखक जाविद अक्तर जो हमेशा ही सोशल मीडिया पर आक्टिव रहते हैं और किसी भी मुद्धे पर अपनी राय रखने से पीछे नहीं रहते वही इस बार उन्होंने देश के प्रधानमंत्री मोदी को लेकर कुछ ऐसा बोल दिया जिसकी वज़े से लोगों ने उन्हें निशाने पर ले लिया है दरसल हाली में प्रधानमंत्री कॉंग्रिस पर हमला बोल रहे थे तब उन्होंने एक शेर सुनाया शेर सुनाने के बाद सोशल मीडिया पर इस पर खूब चर्चा होने लगी जिस पर बॉलिवूड के मशूर लेखक जावेद अक्तर ने भी बोलने का मौका नहीं छोड़ा बस फिर उनका इतना बोलना ही काफी था कि लोगों ने उन्हें ट्रोल करना शुरू कर दिया और ट्वीट करते वे कहा लगता है इंसेक्योरिटी हो गई है जनाब को कहीं मोदी शायर ना बन जाए नरेंद्र मोदी साहतिकार नहीं है लेकिन फिर भी जावेद अक्तर को चोट पहुँचा गया जावेद साहब हम आपकी कदर करते हैं पर ये शोभा नहीं देता आपको आपको बता दे कि हाल ही में खुद अमिता बच्चन भी इस गलती का शिकार हुए थे